आप सब कैसे हैं? आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with SANGEETA के मॉर्निंग क्लास में स्वागत है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मॉर्निंग में हम लोग SOCIOLOGY से रिलेटेड टॉपिक को कवर करते हैं और आज का हमारा टॉपिक है समाजशास्त्र और अन्य सामाजिक विज्ञानों के बीच अंतर। ये टॉपिक आपका पीएचडी एंट्रेंस के एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यह यूनिट टू में पूछा गया है। साथ ही साथ अगर आप टीजीटी SOCIOLOGY से रिलेटेड कोई भी एग्जाम देना चाहते हैं तो उसमें ये टॉपिक पूछा जाता ही है। तो चलिए क्लास को लेट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे इस वीडियो को लास्ट तक देखें क्योंकि इसमें हम लोग SOCIOLOGY और एंथ्रोपोलॉजी, साइकोलॉजी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस, ये सारे जितने सामाजिक विज्ञान हैं उन सभी के अंतरों को देखेंगे। तो हमारा क्लास आज का स्टार्ट करते हैं। समाजशास्त्र तथा अन्य सामाजिक विज्ञानों के बीच क्या अंतर है, इसे स्पष्ट करना है। समाजशास्त्र तथा अन्य सामाजिक विज्ञानों के बीच के संबंधों के बारे में इसे स्पेंसर महोदय कहते हैं कि उनका विचार है कि समाजशास्त्र कोई एक स्वतंत्र विज्ञान नहीं है, बल्कि यह विभिन्न सामाजिक विज्ञानों का एक समन्वय है। उन्होंने इस बात को स्वीकार किया है कि समाज के विभिन्न पक्षों का अध्ययन करने के लिए सभी सामाजिक विज्ञानों की मदद लेना चाहेंगे। विभिन्न सामाजिक विज्ञानों की सहायता से जो अध्ययन किया जाएगा वही समाज का समग्रता का अध्ययन होगा। उनकी इस विचार का समर्थन सभी देश वाले करते हैं। साथ ही साथ जो स्मॉल महोदय हैं उन्होंने भी इनकी विचारधारा को स्वीकार किया है। Sociology and other social science, समाजशास्त्र का अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ संबंध एवं भिन्नता से यह स्पष्ट हो जाता है कि समाजशास्त्रीय अध्ययन का केंद्र क्या है, समाजशास्त्रीय ज्ञान अन्य सामाजिक विज्ञानों से किस तरह बौद्धिक विषय के रूप में विशिष्ट एवं अलग है। समाजशास्त्र अन्य सामाजिक विज्ञान को समीप लाने का कार्य भी करता है। इसलिए बार्न्स एवं बेकर महोदय के अनुसार समाजशास्त्र अन्य सामाजिक विज्ञानों की ना तो गृहस्वामिनी है और ना ही दासी है, बल्कि उसकी बहन है। यानी समाजशास्त्र को बार्न्स एंड बेकर महोदय ने सामाजिक विज्ञानों के समरूप माना है, उनके साथ चलने वाला माना है। वो ये नहीं मानते हैं कि ये किसी सामाजिक विज्ञान में ये समाहित हो जाएगी, यानी दासी के रूप में कार्य करेगी या फिर कोई लीडर के रूप में कार्य करेगी। ये अन्य सामाजिक विज्ञानों की बहन है, यानी कि इसके साथ चलने वाली है।
सबसे पहले हम लोग देखते हैं समाजशास्त्र एवं मानवशास्त्र के बीच अंतर, जिसे कि बोला जाता है sociology एंड एंथ्रोपोलॉजी। मानवशास्त्र को एंथ्रोपोलॉजी बोला जाता है। समाजशास्त्र एवं मानवशास्त्र दोनों एक दूसरे से इतने घनिष्ठ रूप से संबंध हैं कि क्रोवर ने उन्हें जुड़वा बहनें कहा है। यहाँ पे आपसे पूछा जा सकता है कि समाजशास्त्र और मानवशास्त्र को जुड़वा बहनें किसने कहा है, तो क्रोवर महोदय ने कहा है। समाजशास्त्र एवं मानवशास्त्र में घनिष्ठता के बावजूद भिन्नता भी है, जिसे निम्न बिंदुओं के माध्यम से देखा जा सकता है। चलिए हम लोग पॉइंट को देख लेते हैं। पॉइंट देखने से हमें पता चल जाएगा कि sociology और एंथ्रोपोलॉजी के बीच डिफ्रेंशिएट क्या है। हमारा पहला पॉइंट है कि समाजशास्त्र मुख्यतः आधुनिक विकसित समाज का अध्ययन करता है, जबकि मानव शास्त्र सरल समाज का अध्ययन करता है। सरल समाज के अंतर्गत आपका जैसे आ जाएगा जनजातीय समाज एवं कृषक समाज इत्यादि। सेकंड हमारा पॉइंट है कि समाजशास्त्री अपने शोध पद्धति में प्रश्नावली एवं साक्षात्कार को अपनाते हैं, जबकि मानवशास्त्री सहभागी अवलोकन को। हमारा थर्ड पॉइंट है कि समाजशास्त्री सामाजिक घटनाओं का अध्ययन सामाजिक दृष्टिकोण से करते हैं, जबकि मानवशास्त्रीय जो होते हैं वो मान जो उनकी सांस्कृतिक दृष्टिकोण है उसके आधार पर ये अंतर स्पष्ट करते हैं। हमारा नेक्स्ट है समाजशास्त्र एवं मनोविज्ञान यानी sociology एंड साइकोलॉजी। समाजशास्त्र और मनोविज्ञान दोनों ही व्यवहारवादी विज्ञान के रूप में जाने जाते हैं। मानसिक प्रक्रियाएं भी इस अर्थ में सामाजिक हैं कि यह प्रत्येक क्षण व्यक्तियों की अंतःक्रिया और सामाजिक पर्यावरण द्वारा प्रभावित एवं निश्चित होता है। दूसरी ओर सामाजिक शक्तियां एवं क्रियाएं व्यक्तियों की मानसिक प्रक्रियाओं की ही उपज है। उपर्युक्त समानता के बावजूद समाजशास्त्र और मनोविज्ञान में निम्नलिखित अंतर है जो हमें देखने को मिलते हैं। हम पहला अंतर देखते हैं कि समाजशास्त्र का मौलिक संबंध समाज और सामाजिक प्रक्रियाओं से है, वो समाज से रिलेटेड है, ठीक है। लेकिन जो मनोविज्ञान है उसका संबंध व्यक्ति और उसकी मानसिक प्रक्रियाओं से, व्यक्ति के मन के अंदर क्या चल रहा है, व्यक्ति किस प्रकार का कार्य कर रहा है, इससे रिलेटेड होता है। समाजशास्त्र व्यक्तियों के बीच साझे विशेषताओं का अध्ययन करता है, जबकि मनोविज्ञान व्यक्तियों के बीच भिन्न और अनोखे विशेषताओं का अध्ययन करता है।
थर्ड है कि समाजशास्त्र के अनुसार सामाजिक विवादों का आधार सामाजिक संबंध एवं अन्य क्रियाएं हैं, जबकि मनोविज्ञान के अनुसार मनुष्य के प्रति व्यवहार का आधार स्वयं मनुष्य की सामाजिक विशेषताएं हैं। मनुष्य की मानसिक प्रक्रियाएं जो हैं अगर वो बदल जाती हैं तो समाज के अंदर भी परिवर्तन हमें देखने को मिलेगा। अगर हर सम, एक कोई एक समाज में हर व्यक्ति का थाउट, उसका सोच अगर अलग-अलग हो जाएगा तो उस समाज में भी हमें अंतर देखने को मिलेगा। चलिए हमारा नेक्स्ट जो हमारा सोशल साइंस है वो है समाजशास्त्र एवं इतिहास, sociology एंड हिस्ट्री। मानव के अतीत की घटनाओं का क्रमबद्ध अध्ययन ही इतिहास है। अगर आपसे इतिहास की परिभाषा पूछी जाती है तो आप एक लाइन में कह सकते हैं कि मानव के अतीत की घटनाओं का क्रमबद्ध अध्ययन। जबकि समाजशास्त्र क्या करता है कि अतीत की घटनाओं के आधार पर वर्तमान घटनाओं का प्रबंध जो वो अध्ययन है वो करता है। इतिहास अतीत का समाज है, जबकि समाजशास्त्र वर्तमान समाज का इतिहास है। समाजशास्त्र एवं इतिहास के अंतर को निम्नलिखित बिंदुओं के माध्यम से हम देख सकते हैं। हमारा पहला पॉइंट है कि इतिहास में अतीत के कालखंडों का अध्ययन होता है, जबकि समाजशास्त्र वर्तमान के कालखंडों से जुड़ा हुआ है। इतिहास मानव अनुभव एवं मानव प्रकृति को मूर्त और समाजशास्त्र अमूर्त विज्ञान के रूप में देखा जाता है। हमारा सेकंड पॉइंट है कि समाजशास्त्र में सामाजिक घटनाएं एवं जो सामाजिक परक घटनाएं हैं एवं व्यवहार है उसका वर्गीकरण, सत्यापन तथा प्रयोग एक निश्चित विधि के माध्यम से मानी जाती है। जबकि इतिहास में और जब हम ले सकते हैं तो उसके जो अभिलेख हो गए, पुरातत्व हो गए, दस्तावेज हो गए, प्राचीन ग्रंथ हो गए, साहित्य हो गए, इन सभी के आधार पर जो संभावित स्रोत हैं उसके आधार पर हम लोग तथ्यों का संकलन कर सकते हैं और विश्लेषण कर सकते हैं। थर्ड है कि समाजशास्त्र में जो वैज्ञानिक विधि का प्रयोग होता है वो एक वर्णनात्मक विधि का प्रयोग होता है। समाजशास्त्र के लिए अतीत का महत्व साधन है के स्तर पर ही होता है और वर्तमान समाजशास्त्र जो होता है वो क्या होता है, इतिहास के अधीन और साधन तथा साध्य के आधार पर होता है। चलिए हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कि समाजशास्त्र एवं राजनीति शास्त्र यानी sociology एंड पॉलिटिकल साइंस, इनके बीच क्या डिफ्रेंशिएट है।
राजनीति शास्त्र मनुष्य को सामाजिक प्राणी मानकर अध्ययन करता है, जबकि समाजशास्त्र यह बताता है कि मनुष्य क्यों और कैसे राजनीति जो राजनीति प्राणी है वो बना है। समाजशास्त्र के अंतर्गत राजनीतिक समाजशास्त्र की एक शाखा का विकास दोनों के घनिष्ठ संबंध को दर्शाता है। दोनों शास्त्रों में घनिष्ठ संबंध होते हुए भी कुछ मौलिक अंतर हैं जो निम्नलिखित हैं। पहला, समाजशास्त्र संपूर्ण समाज का विज्ञान है, जबकि राजनीति शास्त्र केवल राज्य राजनीतिक संबंधों का अध्ययन करता है। समाजशास्त्र का दृष्टिकोण सामाजिक होता है, जबकि राजनीतिक शास्त्र का दृष्टिकोण शासकीय होता है। सेकंड पॉइंट हम लोग देख लेते हैं कि व्यवहारिकता की दृष्टि से राजनीति शास्त्र का ज्ञान केवल राजनीति शास्त्र के लिए ही उपयोगी सिद्ध होता है, जबकि समाजशास्त्र का ज्ञान जीवन के सभी क्षेत्रों के लिए उपयोगी होता है। हर क्षेत्र में हम लोग देख सकते हैं समाजशास्त्र को, लेकिन राजनीतिक विज्ञान एक विशिष्ट विज्ञान है जो कि सिर्फ कोई एक टॉपिक के ऊपर ही वो ध्यान देता है। समाजशास्त्र सामाजिक नियंत्रण के समस्त साधनों का अध्ययन करता है, जैसे प्रथाएं होगी, रूढ़ियाँ होगी, विधान हो गए, संस्थाएं हो गए इत्यादि। जबकि राजनीति शास्त्र केवल उन्हीं नियंत्रण का अध्ययन करता है जिन्हें राज्य के द्वारा मान्यता मिली हो, यानी जिस राज्य में जो कानून को मान्यता मिली है राजनीति शास्त्र उसी का ही अध्ययन करेगा। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है समाजशास्त्र एवं अर्थशास्त्र, यानी sociology एंड इकोनॉमिक्स। अर्थशास्त्र मनुष्य की आर्थिक क्रियाओं का समग्र अध्ययन करता है। इस रूप में अर्थशास्त्र एवं समाजशास्त्र में संबंध होना स्वाभाविक है, क्योंकि कोई भी आर्थिक संबंध सामाजिक संबंधों का ही विशिष्ट स्वरूप होता है। अर्थशास्त्र एवं समाजशास्त्र में संबंध होने के बावजूद हम लोग निम्नलिखित अंतर को देखते हैं। वे अंतर कौन-कौन से हैं हम लोग देख लेते हैं। पहला अंतर है कि समाजशास्त्र मनुष्य के सामाजिक जीवन का अध्ययन करता है, मनुष्य की सामाजिक घटनाओं का अध्ययन करता है, जबकि अर्थशास्त्र मनुष्य की आर्थिक घटनाओं का अध्ययन करता है। अर्थशास्त्र एक विशेष विज्ञान है, लेकिन समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान है। समाजशास्त्र शोध में निरीक्षण पद्धति, सामाजिक सर्वेक्षण विधि आदि का प्रयोग हम लोग करते हैं, लेकिन अर्थशास्त्र में आगमन एवं निगमन पद्धति का प्रयोग किया जाता है। तो I hope आप लोगों को आज की क्लास हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी तो प्लीज़ आप अपने दोस्तों से इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें तथा मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.